So now let us start with Eichler's phylogenetic classification of plants. Of course हम प्लांट्स की ही बात कर रहे हैं, इससे ज़्यादा डिटेल्स में बिल्कुल मत जाइएगा, अब क्वेश्चंस नहीं पूछते हैं। इन्होंने क्या किया, जो Plant kingdom है, ये किंगडम है, इसे टू सब किंगडम्स में डिवाइड किया। अपन ने लिविंग वर्ल्ड में पढ़ा है कीप पॉट्स क्लीन, यानी किंगडम को फाइलम में डिवाइड करते हैं, फाइलम को क्लास में डिवाइड करते हैं। और प्लांट्स के अंदर पढ़ाया था फाइलम नहीं डिवीजन कहते हैं, पर किंगडम और डिवीजन के बीच में सब किंगडम आएगा। तो इन्होंने Plant kingdom को टू सब किंगडम्स में डिवाइड किया। बहुत ईजी है। कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जिनमें सीड बनती है, बीज बनता है, और सीड के लिए स्पर्मा वर्ड यूज करते हैं, यानी वो हो गया स्पर्मेटोफाइटा। स्पर्मेटोफाइटा। अब क्योंकि यहाँ सीड बनती है, यहाँ पर जो सेक्स ऑर्गन्स हैं वो बिल्कुल एक्सपोज्ड रहते हैं। मैंने क्या कहा, यहाँ पर एक तो सीड फॉर्मेशन होगा और दूसरा एक्सपोज्ड सेक्स ऑर्गन्स होंगे। जैसे फ्लावरिंग प्लांट्स में भी आप देखते हो फ्लावर रिप्रोडक्टिव ऑर्गन और फ्लावर बहुत अच्छे से आंखों से दिखता है, तो एक्सपोज्ड सेक्स ऑर्गन्स हैं, ठीक है। एक्सपोज के लिए फिनारो बोलते हैं, तो इन्हें फिनारो और reproductive organ, sex organs, reproduction, इसके लिए गैमी वर्ड यूज करते हैं। गैमोस का मतलब शादी होता है, तो इन्हें फिनारोगैम्स भी कहते हैं। तो पहला सब किंगडम जो बना वो था स्पर्मेटोफाइटा या फिनारोगैम्स। इसको फर्दर डिवाइड करा टू डिविजन्स में, क्योंकि किंगडम को अल्टीमेटली डिवीजन में क्लासिफाई करते हैं या फाइलम, फाइलम एनिमल्स में यूज करते हैं, डिवीजन प्लांट्स में। कौन से डिवीजन थे वो? वो थे जिम्नोस्पर्मी, यानी जिम्नोस्पर्म्स लिख सकते हैं, जिम्नोस्पर्मा या जिम्नोस्पर्म्स, और दूसरे एंजियोस्पर्म्स। क्या मतलब है, आइए समझते हैं। बेसिक डिफरेंस क्या है। जिम स्पर्मा मतलब इनमें सीड बनेगी, दोनों में सीड बनेगी तो स्पर्मा। लेकिन जिम्नो का मतलब होता है नेकेड, यानी यहाँ पर नेकेड सीड है। नेकेड सीड का क्या मतलब है, यहाँ सीड तो है पर फ्रूट नहीं बनेगा, फ्रूट नहीं बनता, फ्रूट एब्सेंट है। एक्चुअली हम आगे जाके पढ़ेंगे कि फ्रूट ओवरी से बनता है और ओवरी के अंदर ओव्यूल होता है जो सीड बनाता है। तो यहाँ पर ओवरी नहीं है, ओव्यूल है, तो सीड तो बनता है पर फ्रूट नहीं बनता। तो सीड फ्रूट से प्रोटेक्टेड नहीं है, कवर्ड नहीं है। जबकि यहाँ पर seed is covered by fruit, यानी यहाँ पर फ्रूट प्रेजेंट होगा, fruit present. Of course flower भी होता है, यहाँ फ्लावर नहीं बनता है, राइट। तो यहाँ पर फ्लावर बनेगा और फ्रूट बनेगा। यहाँ पर जिम्नोस्पर्म में फ्लावर फ्रूट नहीं बनेगा, सीड तो दोनों में ही बनेगी। अब एंजियोस्पर्म्स को फिर डिवाइड करते हैं, फिर डिवाइड करते हैं दो क्लासेस में, क्योंकि फाइलम के बाद क्लास आता है, तो टू क्लास में।
कुछ एंजियोस्पर्म्स हैं जिनमें टू कॉटिलिडन्स होते हैं, अपन सब धीरे-धीरे अपकमिंग चैप्टर्स में पढ़ेंगे। उसे डाइकॉटिलिडनी क्लास कहते हैं, कॉटिलिडनी क्लास। इसमें टू कॉटिलिडन्स हैं और कुछ में एक ही कॉटिलिडन होता है, उसे मोनोकॉटिलिडनी क्लास कहते हैं। सिंपल लैंग्वेज में डाइकॉट्स और मोनोकॉट्स नाम दे देते हैं, ठीक है। अब यहीं पर आप लिखना कि इसमें टू कॉटिलिडन्स हैं और वहां वन कॉटिलिडन है। दूसरा मैं पढ़ाऊंगी डाइकॉट्स की जो लीव्स होती है ना, पत्ती, उसमें जो वेन्स होते हैं जिसमें जाइलम फ्लोएम होता है, वो ऐसा जाल बनाती है। आम का, अमरूद का पत्ता देखना, नीम का, पीपल का, ऐसा ही वेन्स का जाल जैसा अरेंजमेंट मिलता है। जाल को रेटिकुलर कहते हैं, तो इसे रेटिक्यूलेट वेनेशन कहा जाता है। वेन्स का अरेंजमेंट है रेटिक्यूलेट वेनेशन। जबकि अगर आप एक मोनोकॉट का पत्ता देखोगे, जैसे कि गेहूं का, चावल का, शुगर केन का, मेज का, तो उसमें ऐसी पैरेलल वेन्स होती हैं, उसमें जाल नहीं बनता। तो यहाँ पर वन कॉटिलिडन है तो मोनोकॉट, और पैरेलल वेन्स हैं यानी पैरेलल वेनेशन लिख लेना, वेनेशन। इसके अलावा जब आप डाइकॉट की रूट देखोगे, हम पढ़ेंगे, तो वो कैसी रहती है, जैसे कि मेन रूट है और फिर इससे ऐसी ब्रांचेस निकलती हैं, इसे टैप रूट सिस्टम कहते हैं। तो डाइकॉट्स में टैप रूट्स मिलती हैं, टैप रूट्स, ठीक है। ये सब डाइकॉट के बारे में है तीनों कैरेक्टर्स। जबकि अगर आप कभी गेहूं, चावल, शुगर केन, मेज इनका देखोगे तो इनमें इस तरह की रूट्स होती हैं, इन्हें फाइब्रस रूट सिस्टम कहते हैं। तो यहाँ पर फाइब्रस रूट्स देखने को मिलती हैं। ये कुछ बेसिक डिफरेंसेस होते हैं मोनोकॉट्स और डाइकॉट्स में। ऑफ कोर्स पहले हमने डाइकॉट लिखा है क्योंकि जिम्नोस्पर्म के बाद पहले डाइकॉट्स बने थे, फिर मोनोकॉट्स। मोनोकॉट्स मोस्ट एडवांस्ड होते हैं। इतना क्लियर हुआ? चलिए आप इनको चाहो तो अपने नॉलेज के लिए ड्रॉ कर लेना, मैं इसे हटाती हूँ। इसे हम मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स में डिटेल में पढ़ेंगे। Reticulate venation, parallel venation, tap root system, fibrous root system, dicot, monocot में कैसे होता है। अब ये तो एक सब किंगडम है, अब दूसरा क्या होगा? देखिए यहां पर सीड बन रहा है तो यहां सीड नहीं बनेगा, तो ये नॉन स्पर्मेटोफाइटा है, नॉन स्पर्मेटोफाइटा, यानी यहां पर जो सेक्स ऑर्गन्स हैं वो एकदम क्लियर सामने एक्सपोज्ड नहीं होते हैं, यानी नो सीड फॉर्मेशन और साथ में हिडन सेक्स ऑर्गन्स, यानी एक्सपोज्ड नहीं है सेक्स ऑर्गन्स। और हिडन के लिए क्रिप्टो वर्ड यूज किया जाता है, तो इन्हें क्रिप्टोगैम्स कहेंगे, क्रिप्टोगैम्स। जैसे जब टेस्टिस स्क्रोटम में नहीं आते, एब्डोमिनल कैविटी में छिपे रह जाते हैं, तो उसे क्रिप्ट ऑर्किडिज्म कहते हैं। ऑर्किड वर्ड टेस्टिस के लिए यूज करते हैं, तो क्रिप्टो, क्रिप्टो मीन्स छिपा हुआ, हिडन। अब इन्हें ये फर्दर थ्री डिवीजन में डिवाइड किए जाते हैं, डिवीजन में।
जैसे यहाँ पे टू डिवीजन थे, यहाँ पर अब थ्री डिवीजन होंगे। ये दोनों सब किंगडम्स हैं, अब यहाँ पर थ्री डिवीजन आते हैं, समझिएगा। कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जिनकी बॉडी थैलस जैसी है, यानी रूट स्टेम लीफ जैसा कुछ बना ही नहीं है, उसे थैलोफाइटा कहते हैं। ऐसा मैंने फंजाई में भी आपको बताया था, फंजाई में भी थैलस जैसी बॉडी है, लूज टिश्यूज है, कोई ऑर्गन्स बने ही नहीं है। यहाँ पर इसमें एल्गी आता है, algae, green algae, brown algae, red algae. But इसके बाद जो ग्रुप आया उनमें root like, stem like, leaf like structures बने। रूट स्टेम लीफ नहीं बने, but root like, stem like, leaf like structure बने। उस ग्रुप को ब्रायोफाइटा नाम दिया गया। तो ब्रायोफाइटा में क्या हो गया है, यहाँ पर रूट जैसे, लीफ जैसे, स्टेम जैसे स्ट्रक्चर्स बनने लगे हैं। So root like, stem like and leaf like structure, पर सच्चा रूट स्टेम लीफ नहीं है। और फिर जो ग्रुप आया वहां पर ट्रू सच्ची रूट स्टेम लीफ बन गई प्रॉपर। कैसे वो हम सब समझेंगे। इसे टेरिडोफाइटा ग्रुप नाम दिया गया, टेरिडोफाइटा। यानी सबसे पहले एल्गी आए जिनकी थैलस जैसी बॉडी थी, फिर ब्रायोफाइट्स बने जिनमें root like, stem like, leaf like structure थे, फिर ट्रू रूट स्टेम लीफ वाले टेरिडोफाइट्स आए। और यहाँ पर पहली बार जाइलम फ्लोएम यानी वस्कुलर टिश्यू भी आ गया, वस्कुलर, वस्कुलर टिश्यू फॉर्म हो गया। जो कैरेक्टर यहाँ आ गया है अब वो आगे चलेगा, यानी इन सब में ट्रू रूट स्टेम लीव्स होंगी, सब में वस्कुलर टिश्यू जाइलम फ्लोएम होंगे। इनमें वस्कुलर टिश्यू नहीं है तो इन्हें ए ट्रेकियोफाइट्स कहते हैं, इन सबको ट्रेकियोफाइट्स कहते हैं। हम आगे पढ़ेंगे एल्गी में एम्ब्रियो नहीं बनता, यानी ये नॉन एम्ब्रियोफाइटा है, बाकी सब में एम्ब्रियो बनते हैं। धीरे धीरे जैसे जैसे मैं पढ़ाऊंगी सब कुछ समझ में आएगा। यानी फाइव मेन ग्रुप्स हो गए, algae, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm, angiosperms, और एंजियोस्पर्म्स में monocot and dicot and monocot. ये एक लेयर का क्लासिफिकेशन था ऑफ Plant kingdom. आइए अब हम देखते हैं। सो, पहला है क्रिप्टोगैम्स या स्पर्मेटोफाइटा, जहां पर फ्लावर नहीं बनेगा, सीड नहीं बनेगी, सेक्स ऑर्गन्स हिडन है। इसमें थैलोफाइटा है जहाँ पे अनडिफरेंशिएटेड प्लांट बॉडी है। ब्रायोफाइटा है जिसमें stem like, leaf like, root like structures हैं और वस्कुलर टिश्यूज इन दोनों में ही एब्सेंट है। फिर टेरिडोफाइट्स बने जिनमें ट्रू रूट स्टेम लीव्स बनी और पहली बार वस्कुलर टिश्यू बने, यानी हम इन्हें वस्कुलर क्रिप्टोगैम्स भी कह सकते हैं। फिर उसके बाद में आए फिनेरोगैम्स यानी स्पर्मेटोफाइटा, इनमें सीड बना और सेक्स ऑर्गन्स प्रॉपरली एक्सपोज्ड थे। इनमें जिम्नोस्पर्म्स आए, जिम्नो का मतलब ही है नेकेड और स्पर्मा मतलब सीड्स, हालांकि यहाँ फ्रूट नहीं था। और एंजियोस्पर्म्स में सीड कवर्ड थी यानी फ्रूट प्रेजेंट था।
एंजियोस्पर्म्स को फिर अगेन डिवाइड किया मोनोकॉट्स एंड डाइकॉट्स में। इसमें two cotyledon, one cotyledon, fibrous roots, tap roots, parallel venation, reticulate venation, all done. अब ये मैं ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन कर चुकी हूँ, यहाँ कंफ्यूज मत होना, फ्लावर्स इनमें नहीं होते, सिर्फ इनमें होते हैं, so you can leave this. आप वही बनाइए जो मैंने बनाया है। वस्कुलर टिश्यूज की प्रेजेंस को ट्रेकियोफाइट्स कहेंगे, तो ये तीनों ग्रुप्स जो हैं ये ट्रेकियोफाइट्स हैं, बाकी दोनों एल्गी, ब्रायोफाइट, नॉन ट्रेकियोफाइटा हैं। इसी तरह से एम्ब्रियो सिर्फ एल्गी में नहीं बनता, हम पढ़ेंगे बहुत अच्छे से समझ के, बाकी सब एम्ब्रियोफाइटा है। अब स्टूडेंट्स जो इनका क्लासिफिकेशन है, इसकी ब्रांचेस कौन सी है? Branches of taxonomy. टैक्सोनॉमी के फादर कैरोलस लीनियस हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। टैक्सी, टैक्सी में कार चलती है तो कैरोलस लीनियस ऐसे याद कराया था। देखिए बहुत सिंपल है, कुछ भी मुश्किल नहीं है। मैं एक तरीके से, मैं क्लासिफिकेशन के लिए क्या ले सकती हूँ, मैं कह सकती हूँ कि मैं ना इनके सेल या उसके अंदर जो न्यूक्लियस है उसके कैरेक्टर को कंसिडर करती हूँ। न्यूक्लियस के अंदर क्या मिलता है? डीएनए। किस फॉर्म में मिलता है? क्रोमैटिन। और जब वो कंडेंस होता है तो क्या बनाता है? क्रोमोसोम बनाता है। यानी अगर मैं न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम का रटा होना चाहिए, बोलो मेरे साथ, नंबर कितने हैं, स्ट्रक्चर कैसे हैं और बिहेवियर क्या है। नंबर, स्ट्रक्चर, बिहेवियर, कितने हैं, कैसे हैं और बिहेव कैसे करते हैं। Number, structure, behaviour, number, structure, behaviour, ये क्या है? ये सेल के अंदर है, यानी साइटोलॉजिकल इंफॉर्मेशन है। इसका अगर बेसिस लिया है मैंने तो उसे साइटोटैक्सोनॉमी कहेंगे। सेल का एक कैरेक्टर लिया है या सेल के अंदर न्यूक्लियस का लिया है, न्यूक्लियस के लिए कैरियन वर्ड यूज करते हैं तो इसे कैरियोटैक्सोनॉमी भी कहते हैं। तो कैरियोटैक्सोनॉमी या साइटोटैक्सोनॉमी किस पर बेस्ड है? साइटोलॉजिकल इंफॉर्मेशन, लाइक बोलो क्रोमोसोम का नंबर कितने हैं, कैसे हैं, यानी स्ट्रक्चर, और बिहेव कैसे करते हैं, नेचर कैसा है, यानी behaviour. So number, structure, behaviour पर बेस्ड है। बट अगर मान लीजिए मैं प्लांट के अंदर जो केमिकल्स मिलते हैं, कौन से केमिकल मिलते हैं? DNA, RNA, protein, aromatic compounds, crystals, calcium carbonate की, इन्हें कंसिडर करूं तो, तो केमिकल, केमिकल के लिए कीमोटैक्सोनॉमी टर्म दे देंगे। यहाँ केमिकल कंपोनेंट का बेसिस हम ले रहे हैं। कौन से केमिकल? जैसे डीएनए, तो डीएनए में सीक्वेंस क्या है न्यूक्लियोटाइड का, या प्रोटीन का स्ट्रक्चर कैसा है, या क्रिस्टल्स लाइक CaCO3 कैसे हैं, या एरोमेटिक कंपाउंड, ये फोर रटे होने चाहिए लाइंस ऑफ एनसीईआरटी। तो डीएनए में सीक्वेंस क्या है, प्रोटीन का स्ट्रक्चर कैसा है, क्रिस्टल्स कैसे हैं like CaCO3, aromatic compounds. Now third type की जो टैक्सोनॉमी है वो बहुत शानदार है, उसमें हम कुछ नंबरिंग करेंगे। नंबर तो उसे न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी कहते हैं।
या हम कुछ नंबर्स, नंबर्स मतलब कुछ मीटर यूनिट्स की बात कर रहे हैं तो इसे टैक्सीमेट्रिक्स भी कहते हैं, इसे फिनेटिक्स भी कहते हैं और एडामसोनियन टैक्सोनॉमी भी कहते हैं साइंटिस्ट के नाम पर। इसमें क्या किया जाता है, देखो बहुत सिंपल है। इसमें आप क्या करो, आप जितने भी, सपोज मुझे दो प्लांट्स हैं, मुझे क्लासिफिकेशन करना है, इन्हें कंपेयर करना है, तो इनके जितने भी मुझे कैरेक्टर्स ऑब्जर्व हो रहे हैं, मॉर्फोलॉजिकल, इंटरनल, वो सारे कैरेक्टर्स की लिस्टिंग कर लो, इसके भी इसके भी, हजार कैरेक्टर हैं तो सब लिस्ट कर लो। फिर सबको नंबर और कोड्स दे दो, इसको भी नंबर और कोड, जैसे सेल वॉल, सेल्यूलोज की सेल वॉल वन कोड है तो इसमें अगर है वो तो इसको भी वन कोड है, इसमें है तो इसको भी वन कोड है। पर अगर इसमें कोई दूसरी सेल वॉल है तो उसे मैंने टू नंबर का कोड दे दिया, तो इसे कोडिंग कर दो, नंबरिंग एंड कोडिंग। फिर स्टैटिस्टिकल सॉफ्टवेयर्स बनवाओ और कंप्यूटर्स में इस डेटा को फीड कर दो, तो वो सॉफ्टवेयर फटाफट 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 रन करेगा और फटाफट बता देगा कि इन दोनों में कितने कैरेक्टर सिमिलर हैं, कितने डिसिमिलर है, पूरी लिस्ट आ जाएगी। इस बेसिस पे हम at a time hundreds of characters को कंसिडर कर सकते हैं। आइए देखते हैं। तो सबसे पहले कंप्यूटर्स इसमें काम आएंगे और जितने भी ऑब्जर्वेबल कैरेक्टर्स हैं उनको लिस्ट कर लीजिए, फिर नंबर और कोडिंग दे दीजिए सभी कैरेक्टर को, और फिर इस डेटा को प्रोसेस कर दीजिए सॉफ्टवेयर की हेल्प से। तो यहाँ पर हम हंड्रेड्स ऑफ कैरेक्टर को at a time, at the same time consider कर सकते हैं, वरना अगर हम खुद करेंगे तो इतना पॉसिबल नहीं है। दूसरा, यहाँ पर इक्वल इंपॉर्टेंस दिया गया है हर कैरेक्टर को। अब आप कंफ्यूज मत होना कि मैम अभी तो आप कह रहे थे सेक्सुअल कैरेक्टर को लेस वेटेज और वेजिटेटिव को मोर वेटेज, अलग-अलग वेटेज, वो एक अलग बात है। मैं कह रही हूँ अगर हज़ार कैरेक्टर आप कंसिडर कर रहे हो तो आपने भेदभाव नहीं किया, इक्वल इंपॉर्टेंस दी है। वरना क्या होता, मैंने सेल वॉल का कैरेक्टर कंसिडर किया तो मैंने फंजाई को, बैक्टीरिया को, प्लांट को, सबको एक ग्रुप में डाल दिया था। तो मैं यहाँ हज़ार कैरेक्टर ले रही हूँ, सबको इक्वल इंपॉर्टेंस दे रही हूँ, सबको नंबर एंड कोड्स दे रही हूँ और फिर एक कॉमननेस को कंसिडर को निकाल रही हूँ। Such a taxonomy is called numerical taxonomy. Is it very clear? यहाँ पर हमारा systems of classification and branches of taxonomy complete होता है। एनसीईआरटी इतनी अच्छे से रीड करिएगा, इस पार्ट को अच्छे से लर्न करिएगा। अब हम फर्स्ट ग्रुप से स्टार्ट करेंगे विच इज एल्गी। एल्गी की स्टडी को फाइकोलॉजी कहते हैं। फाइको वर्ड एल्गी के लिए यूज किया जाता है, जैसे माइको वर्ड फंजाई के लिए किया।